भारत की आवशक्ता की पूर्ती के लिए भारत में साइंस का विकास ये हमारे वैज्ञानिक समुदाय की मूल प्रेना होनी चाहिए भारत में साइंस भारत को आत्म निर्भर बनाने वाली होनी चाहिए हमें ये भी ध्यान रखना है कि आज दुनिया की 17-18 प्रतिशत मानवाबादी भारत में रहती है ऐसे साइन्टिफिक वर्क्स जिनसे भारत की जनुत्य पूरी होगी उनसे विश्व की 17-18 प्रतिशत मानवता को गती मिलेगी और इसका प्रभाव संपूर्ण मानवता पर पड़ेगा इसलिए हम ऐसे विश्वयों पर काम करें जो आज पूरी मानवता के लिए जरूरी है उदाहर के लिए अगर हम एक विश्वय ले ले एनर्जी बढ़ते हुए भारत की एनर्जी नीड्स लगातार बढ़ने ही वाली है ऐसे में भारत की साइन्टिफिक कम्यूनिटी अगर एनर्जी रिक्वार्मेंट से जुड़े इनोवेशन्स करती हैं तो उससे देश का बहुत बढ़ा होगा खास कर हाइड्रोजन एनर्जी की अपार संभावनाओं के लिए देश नेशनल हाइड्रोजन मीशन पर काम कर रहा है इसे सक्सेशफुल बनाने के लिए जरूरी है कि इलेक्टोलाइजर जैसे विबिन एसेंटियल कमपोनेंट्स देश में ही बने इस दिशा में अगर किनी नए आप्शन की गुंजाइश है तो उद्धिशा में भी रिसर्च हो हमारे वैज्ञानिकों को और इंडिस्ट्री को इसके लिए साथ मिलकर काम करना होगा साथ क्यों आज हम एक ऐसे दोर में जी रहे हैं जब मानवता पर नई नई बिमारियों का संकट मंडरा रहा है हमें नए वैक्सिन तयार करने के लिए रिसर्च एंड डेवलप्मेंट को बढ़ावाद देना होगा जैसे आज हम बाड या भुकम जैसी त्रास्टियों से निपटने के लिए पहले से तयार रहते हैं उसी तरह हमें इंटिग्रेटेड डिसिस सर्वलेंस के जरिए समय रहते बिमारियों की पहचान करनी होगी और उससे निपटने के उपाय करने होगे इस लक्ष को हासिल करने के लिए अलग-अलग मंत्रा लोगों को मिलकम काम करना होगा लाइफ लाइफ यानि लाइफ ट्राइल फर एंवार्मेंट इसके बारे में भी आप सभी मेरे साथी भली भाती जानते हैं हमारी साइंस साइंस कम्यूनिटी इस विचा में बड़ी मदद कर सकती है